मित्रो नमस्कार राम राम मैं अचारित तरुन सर्मा सरल जूतिस के इसकारेक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ आज हम चर्चा करने जा रहे हैं कालतिक मास में अगर हम सभी 16 सुमवार के वरत को प्रारम करती हैं जो भी माताय बहने बीजियो में कृपार के करने में सब्सक्रीक में नियम में पर चर्चा करें इस करेंगे सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि सोला सुमवार जो व्रत है उसके विधी के बारे में भगवान सिव का जला विसे किया जाता है यह विसे गंगा जल और पवित्र नदी के जलसे किया जाता है भगवान का अभसीर दूद दही घी जह सहद चने की डाल के तेल काले तिल से किया जाता है पूजा में आप सभी जानते हैं कि ओम-नमअ-सिवाए गड़े जी के मंत्र है ओम-गण-गड़-पते नमअ-थ्द ceux जा भीज मंत्र ओम-श्राम-श्रीम-श्रॉम-श्रॉम-था चंद्रम Soham75 से नमखा अदि मत्रों से कम से कम तीन माला जब करने के बाद करने चाहिए को जो कि मार्केट में मिल जाते हैं नहीं तो मेरे चैनल के मार्थर पूजान का समय आप पूछेंगे लिए इस बर wanna दिन तीसरे प्रहरमे अर्थाक।म्न चार बज़े के लिकर चाहिए। इसले परनतु एसा नहीं करें लिसा ही बातों पर आई से मन मैं ढूइधा रथिकी 16 संवार रत में प्रसाद में क्या-क्या चढ़ाएं, इस वरत में गेहू के आटे में घी तथा सक्कर मिला कर उसे हल्का भूनकल चून्ड बनाना चाहिए, इस प्रसाद को मुख्ष प्रसाद माना जाता है, किसी भी परिस्थिती में इस प्रसाद को छोड़ना नहीं चाहिए इस प्रत्यक सुमवार को इसी मात्रा में आटे का प्रयोग करना होगा, इस प्रकार प्रत्यक सुमवार को इसी मात्रा में आटे का प्रयोग करना होगा, इस प्रकार प्रत्यक सुमवार को इसी मात्रा में आटे का प्रयोग करना होगा, इस प्रकार प्रत्यक सुमवार को इसी साथ किसी भी ऐक फल का उपियोग जरूर करना चाहिए परकुझे प्रन्तु जिस फल को आप एक बार उपियोग करेंगे उसी फल को सभी सोम्वारी व्रत में उतनी मात्र hemen उपियोग करना होगा निथा आपका व्रत खंडी थो जैसे आपने केला प्रयोग च्छै केला आपने प्रयोक किया है तो आपको च्छै केला हर सोमवार के दिन आपको लाना है और इसमें विशेश रूप से हम जा रहे हैं कि हमको वरत खंडन का दोस्त नहीं लगना चाहिए अब आगे हम यह देख रहे हैं कि इस वरत के बारे में सावन सोबार जो विधी के बारे में लोग चर्चा कर रहे हैं इसमें सोमवारी वरत का उद्यापन अब हमको करना है हम लोगों ने देखा कि कैसे हम लोगों मंत्रों से पूजा कि लुझा जितना सब्दाबाव से पूजा कि उसके बाद सोंवारे वरत क उद्यापन हम लोग जानना चाहते है कई मतलों कि में सवाल होगा हम को वरत के द्वारा उसी समय करना चाहिए जिस समय आप प्रत्यक सुंबार को पूजा करते थे इसलिए समय की महानत्ता विसेश हो जाती है उद्यापन सब्सक्राइब दूद, दही, बरफी, चांदी और फलो का दान करना चाहिए इस दिन विवाहित दंपत्यों को भी जिमाय याने भोजन कराया जाता है दंपत्यों का चंद्रदर्सन और विदिवत पूजन किया जाता है लोगों को उफार स्वरुप को सामगरी भी उद्यापन के दोरान में दी जाती है चांवल जरूर देना चाहिए एक पाउचावल कम सकम या फिर अगर पंडी जी को देना चाहिए तो विशेश रूप से कई जगों पे सोलह बार अपनी अजुली से पंडी जी को या किसी सोभाग्य वती इस्तरी को अनपूरा देवी समझ करके हमको जरूर अक्षत जो चामल है अखंड चामल तूटा हुआ नहीं अखंड चामल चाहिए इस प्रकार देवों के देव महादेव सिव जी का पृत पूर्ण होता ह है और भक्त जन की मनुवांचित फल की प्राप्ति अवस्य होती अब आप सभी के मन में यह सवाल आगा कि सोंवार वृत में निम्न बातों का ध्यान रखते हैं हम लोग सोंवार जो भी वृत होता है तो सोंवार वृत पूजा से पहले पूर्ण उपवास रखा जाता है अ दूसरा हिस्सा बच्चों के लिए होता है और पूजा के बाद प्रसाद ग्रहन करने के समय जो आपने पानी पी लिया उसके बाद पानी नहीं पीना होता है और इस सुरत में किसी भी परिस्तिति में नमक का प्रयोग तो होता ही नहीं है दिन में सयन नहीं करना होता है शोला सुमवार तक जो खाध्य सामगरी ग्रहान करें उसे एक इस्थान पर बैठ कर ही ग्रहान करना चाहिए, चलते फिरते नहीं ग्रहान करना चाहिए सोला सुमवार तक प्रसाद और पूजन के जुनियम और समय निर्धारित करें उसे खंडित नहोंने दे एक नियम को चलने दे बार बार बदले नहीं जिस दिन से पूजा आरम करें उस दिन से उध्यापन तक किसी दूसरे के घर में भोजन भी नहीं करना चाहिए इस दिन पूण रुप से ब्रह्मचर ये वरत का पालन करना चाहिए इस दिन जूट नहीं बोलना चाहिए वरत के दौरान अपना ध्यान दिन रात सिव जी में ही लगाना चाहिए इस दिन सिव जी का कोई भी एक मंत्र का चैन कर लेना चाहिए तथा मन में इतना विशेश रूप से विश्वास करते हुए जब करते रहना चाहिए कि देवता का ध्यान बना रहे इस दिन मन वचन और कर्म से सिव मैं हो जाना चाहिए सोमवार व्रत जो होता है उसके विशेश रूप से लाब है क्योंकि हम लोग लाब के बिना कोई भी व्रत को नहीं करते हैं अब लाब के रूप में हमको मनो वांचित फल की प्रापति आथी भगवान सिव में अपनी इच्चाव को रखते हैं तो वस्य पूर्ण करते हैं कुमारी कन्यायो Ko fifty ci प्राप्ति होती जिनका विवार नहीं हो राए विशेश रूप से इस व्रत को करे तो अवस्य उनको लाब मिलता है संतान्सुक की प्राप्ति होती है घर में अकारण होने वाले पत्पत्नी के मध्य क्लेस में कमी आती है जो भी कलेस है दुख है कश्ट है पीड़ा है वो सभी दूर हो जाते हैं रोगों से मुक्ति मिलती है और सरीर में सीव सक्ती का संचार अनभूती होता है ऐसा लगता है कि सीव सक्ती का संचार विशेश हमारे अंदर एक एनरजी एक उर्जा आ चुकी है अपना तथा अपने परिवार के सदस्यों को अकाल मृत्यों का भय कम हो जाता है जन्म कुंडली में असुब ग्रह की दसा चल रही है तो असुबता में कमी आ जाती है इस प्रकार सोमवार जो व्रत हम लोग रखते हैं 16 सोमवार उसके विबारे में विशेश हम लोगों ने चर्चा किया अब हम हम आगे चर्चा करें कि सावन सुमवार हार जय क्या अंतर है लेकिन haber सुमान्य रखते वह आप सोला नहीं अधिक भी कर सकते कम भी कर सकते आपको आजीवन भी आप कर सकते हैं पूजा के तीसरे प्रहर में होता है बाकि अनिय सकते हैं कभी भी हम पूजा कर सकते हैं आप किसी रूप में भी पूजा सोला समवार तक आपको करना हिं रहता इसमें कोई भी हमारा खारण या कोई भी एसक्यूज नहीं चलता कि हम ऐसा नहीं करें पंडी जी ऐसी बात नहीं है छूट गया कुछ और बात आ करना होता है दिन रात मिलाकर एक बार लेकिन बाकी सोमवार में ऐसा कोई कठी नियम नहीं आप चाहिए तो निर्जला रखें तो इस प्रकार से वीडियो आप सभी को कैसा लगा इसको मुझे अवस्ता साथी साथ मेरे चैनल में बने रहें आप सभी को नमस्कार राम राम जै आप सी आराम